Hello dear students और most welcome on Unacademy platform. My name is Lamiya Naseem. 2021 से लगातार PSUs का ट्रेंड चेंज हो रहा है। PSUs सेपरेट एग्जामिनेशंस पर ज्यादा फोकस कर रहे हैं रादर देन के वो gate के थ्रू रिक्रूट करें। तो इस बात को आज हम लोग समझेंगे और मैं अपना इंडिविजुअल परसेप्शन आपके सामने रखने वाली हूँ। इस चीज को अगर आपको समझना है तो थोड़ा सा और पहले जाओ। अगर आप gate एग्जामिनेशन देखोगे तो gate एग्जामिनेशन क्यों डिजाइन करा गया था? कभी भी gate एग्जामिनेशन PSUs को ध्यान में रखते हुए नहीं डिजाइन करा गया। ये हमेशा डिजाइन करा गया है उन बच्चों के लिए जो हायर स्टडीज की तरफ जाना चाहते हैं, एमटेक पीएचडी करना चाहते हैं किसी भी अच्छी आईआईटी से। बट gate एग्जामिनेशन जब डिजाइन हुआ, कुछ पेपर्स कंडक्ट हुए, तो इन्होंने इतनी शानदार क्वालिटी मेंटेन करी कि PSUs ने उसके बाद सोचा कि भाई ये तो बेंचमार्क बन गया है, क्यों ना हम जितने भी रिक्रूटमेंट कर रहे हैं वो gate के थ्रू ही कर दें, क्योंकि जो भी बच्चा gate एग्जामिनेशन को क्रैक करेगा डेफिनेटली वो इतना एलिजिबल तो होने वाला है कि पब्लिक सेक्टर में आसानी से काम कर सके। तो PSUs ने अपने रिक्रूटमेंट gate के थ्रू करना स्टार्ट कर दिए। बट अभी 2021 से अगर आप देखोगे तो ज्यादातर PSUs अब आगे बढ़ रही हैं सेपरेट एग्जामिनेशन की तरफ। पहले अगर आप इनिशियली देखोगे तो कोल इंडिया ने स्टार्ट करा, देन इस साल अगर आप देखोगे तो HPCL, HAL ने भी इंडिविजुअल एग्जामिनेशन कंडक्ट कराने के लिए लाइक पेपर वगैरह सारी चीजें सेट कर दी हैं। तो इसको समझते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, और इसको समझने के लिए आपको gate एग्जामिनेशन को समझना पड़ेगा। अगर आप gate एग्जामिनेशन को देखोगे तो ये एक प्योरली टेक्निकल एग्जामिनेशन है। यहाँ पर जो नॉन टेक्निकल पोर्शन है वो उसका वेटेज बहुत ही कम है। लाइक एप्टीट्यूड, अ, इंग्लिश जो आपसे पूछी जाती है उसका वेटेज भी कम है। और अगर आप क्वालिटी की बात करोगे तो क्वालिटी भी बहुत ही कम होती है। अगर आप एप्टीट्यूड नहीं भी पढ़ के जाते हो तो भी 50% एप्टीट्यूड के क्वेश्चन आपके जस्ट प्रेजेंस ऑफ माइंड से ही लग जाते हैं। इसी के साथ gate की और क्या रिक्वायरमेंट है, यहाँ पर अगर आपको gate को क्रैक करना है तो सब्जेक्ट की इन डेप्थ नॉलेज आपको होना बहुत ज्यादा जरूरी है। कोई भी टॉपिक को अगर आपने इन डेप्थ नहीं पढ़ा तो फिर आप न्यूमेरिकल सॉल्विंग एबिलिटी पर इतना अच्छा वर्क नहीं कर पाते हो। और GATE examination completely numerical based examination है, तो न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए इन डेप्थ नॉलेज टॉपिक्स की होना, सब्जेक्ट्स की होना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाती है। इसी के साथ gate क्या चाहता है, आईआईटीज क्या चाहती हैं, आईआईटीज चाहती हैं कि हमें एक ऐसा बच्चा मिल जाए जो एकेडमिक्स में अच्छा हो, जो चाहता हो हायर स्टडीज करने के लिए, जो रिसर्च फील्ड में जाता हो, जो एमटेक पीएचडी के लिए विलिंग हो। तो उसी हिसाब से उन्होंने अपने पैटर्न को सेट कर दिया है ताकि वो ऐसा बच्चा ढूंढ सके। अब आपको समझना पड़ेगा कि PSUs क्या चाहती हैं। PSUs देखो बहुत पढ़ाकू बच्चा नहीं चाहती हैं, वो एक ऐसा स्मार्ट स्टूडेंट चाहती हैं जिसके पास सब्जेक्ट के इन डेप्थ नॉलेज हो ना हो, ओवरऑल नॉलेज होनी चाहिए। तभी आप दोनों के पेपर में बहुत ही ड्रास्टिक चेंज देखते हो। gate एग्जामिनेशन में न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं, जबकि PSUs एग्जामिनेशन में आपसे थ्योरेटिकल शॉर्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, क्योंकि वो ये नहीं चाहते कि आपके पास बहुत ही इन डेप्थ नॉलेज हो। वो चाहते हैं कि एक ऐसा बच्चा मुझे मिले जिसके पास कोई भी ब्रांच, इंडिविजुअल ब्रांच की Mechanical की या इलेक्ट्रिकल की ओवरऑल नॉलेज हो, और इसी के साथ साथ वो उस एग्जामिनेशन के थ्रू चेक करते हैं आपकी टाइम एक्यूरेसी, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं, टाइम कम होता है, तो यहाँ पर टाइम एक्यूरेसी यानी टाइम मैनेजमेंट आपका पता चलता है, क्वेश्चन सॉल्विंग एक्यूरेसी आपकी पता चलती है। तो ये सारी चीज़ें PSUs आपकी चेक करता है। इसी के साथ PSUs की जो रिक्वायरमेंट है वो सिर्फ और सिर्फ टेक्निकल नहीं चाहिए उनको, उनको टेक्निकल के साथ थोड़ा सा नॉन टेक वाला पोर्शन भी चाहिए। इसी वजह से PSUs एग्जामिनेशन में जो नॉन टेक पोर्शन का वेटेज होता है वो बहुत ही लो नहीं होता है, मॉडरेट वेटेज यहाँ पर रखा जाता है। इसी के साथ अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या चाहिए कि ऐसा स्टूडेंट चाहिए जिसके पास टेक्निकल प्लस जनरल स्टडीज की अच्छी नॉलेज हो। तो ये जो PSUs के रिक्वायरमेंट है ये कहीं ना कहीं gate एग्जामिनेशन पूरा नहीं कर पा रहा है। एक और पॉइंट यहाँ पर ऐड करिएगा, अगर आप PSUs एग्जामिनेशन देखोगे तो हर PSUs एक इंडिविजुअल फील्ड में वर्क कर रहा है। जैसे कि HPCL की अगर मैं बात करूं तो वो पेट्रोलियम से डील कर रहे हैं, तो वहां पर किस चीज की ज्यादा रिक्वायरमेंट है। अगर आप Mechanical के हो तो आपको पंप की अच्छी रिक्वायरमेंट होनी, अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, कैविटेशन के बारे में बहुत अच्छा पता, पता होना चाहिए, या हम कह सकते हैं कि हाइड्रोलिक मशीनरी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि जब आप रिक्रूट होके कंपनी में काम करने पहुंचोगे तो आपको यही सारी चीजें इंपॉर्टेंट हो जाएंगी। गेजेस के बारे में आपको पता होना चाहिए, गेजेस इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आपके लिए। बट अगर HPCL GATE के थ्रू रिक्रूट करती है तो वो अपने सेपरेट क्वेश्चंस इसमें ऐड नहीं कर सकती, क्योंकि gate का अपना पैटर्न है, अपना सिलेबस है। कुछ वेटेज सब्जेक्ट्स के gate में कम है, कुछ सब्जेक्ट्स के वेटेज ज्यादा है, तो gate अपने पैटर्न पर वर्क कर रहा है। तो अगर PSUs अपना इंडिविजुअल एग्जामिनेशन कराती हैं तो वो जिस फील्ड में वर्क कर रही हैं उस फील्ड के कुछ क्वेश्चंस एक्स्ट्रा ऐड कर सकती हैं, जिससे वो ऐसा बच्चा रिक्रूट करेंगी जिसकी उन्हें वाकई में ज़रूरत है, जिसके बारे में उस फील्ड से रिलेटेड भी नॉलेज होगी, एक ओवरऑल वो स्मार्ट बच्चा होगा जिसके जिसके पास सब्जेक्ट्स की overall knowledge plus general studies की भी नॉलेज होने वाली है। तो इस वजह से मुझे ऐसा लगता है कि PSUs सेपरेट एग्जामिनेशन पर फोकस कर रही हैं और आने वाला जो ट्रेंड है वो डेफिनेटली चेंज होगा और PSUs इसी को लेके आगे बढ़ेंगी। अभी कुछ PSUs आएंगे, आगे जाके आपको और PSUs देखने वाली हैं जो इंडिविजुअल एग्जामिनेशन पर वर्क करेंगे। तो gate की वैल्यू क्या कम हो जाएगी? बिल्कुल भी नहीं। Gate की value job point of view से कम हो जाएगी, मगर gate कहीं जाने वाला नहीं है, क्योंकि आज भी बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो PSUs में कम इंटरेस्टेड हैं, जो वाकई में हायर स्टडीज की तरफ जाना चाहते हैं। तो यहाँ पर IITs का काम आसान हो जाएगा, क्योंकि होता क्या है, बच्चे ने gate एग्जामिनेशन दिया, अच्छी रैंक आ गई, तो उसने इधर एमटेक के लिए भी अप्लाई कर दिया और PSUs के लिए भी अप्लाई कर दिया। PSUs में अगर बच्चे का हो जाता है तो वो एमटेक वाली सीट छोड़ के PSUs की तरफ चला जाता है, तो वो सीट क्या है, वैकेंट रह जाती है। तो gate के साथ क्या होगा, अब ये वाली प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। Gate वही बच्चा देगा जो वाकई में हायर स्टडीज की तरफ जाता, जाना चाहता है, तो ये प्रॉब्लम आईआईटी की तरफ से दूर हो जाएगी। दूसरी चीज, PSUs का क्या फायदा होगा, PSUs को जो रिक्वायरमेंट है उसको वो अपने पेपर में ऐड करके सारी चीजें अरेंज करके आपसे पूछ सकते हैं और आपसे कुछ ऐसे बच्चे वो सिलेक्ट कर सकते हैं जो वाकई में इंडिविजुअल PSUs के लिए एलिजिबल हो।
तो ये अच्छा रहेगा जहां तक मुझे ऐसा लगता है। अब बच्चे के पॉइंट ऑफ व्यू से, स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचोगे तो अच्छा भी है और बुरा भी है। क्यों बुरा है और क्यों अच्छा है? अगर आप यहाँ पर देखोगे तो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके पास सिर्फ टेक्निकल नॉलेज होती है, रीजनिंग, एप्टीट्यूड, जनरल स्टडीज बहुत ज़्यादा खराब होती है। तो उनके लिए क्या होगा, ये थोड़ा सा पेपर आपका हेक्टिक हो जाएगा क्योंकि ये वाले पोर्शन पर आपको वर्क करना पड़ेगा, एक सॉलिड बेस बनाना पड़ेगा जिससे आप PSUs के एग्जामिनेशन क्रैक कर पाओ। और वो बच्चे जिनकी जनरल स्टडीज एप्टीट्यूड ज़्यादा अच्छा है और टेक्निकल पोर्शन में वो अच्छा अच्छा परफॉर्म कर लेते हैं बट इतनी इन डेप्थ नॉलेज नहीं है, उनके लिए ये भाई <laughs> ईश्वर का वरदान होने वाला है, क्योंकि उनको यहाँ पर क्या होगा, इक्वल इक्वल वेटेज देखने को मिलेगा, तो वो अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे रादर देन कि वो gate में खराब परफॉर्म करते। तो ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी। और यहाँ पर एक एज अ स्टूडेंट आपको क्या करना चाहिए, आपको अपना पैटर्न भी चेंज करना पड़ेगा। जो भी स्टडी की स्ट्रेटेजीज हैं आपकी, अब आपको उसको बदलनी पड़ेगी। जब भी समाज में कोई भी चेंजेस होते हैं तो उसी समाज के हिसाब से हमें भी अपने आप को बदलना पड़ता है। तो हमें क्या करना है, हमें फोकस करना पड़ेगा सब्जेक्ट की ओवरऑल नॉलेज की तरफ। इसी के साथ जीएस, रीजनिंग और एप्टीट्यूड का हमें एक सॉलिड बेस बनाना पड़ेगा ताकि हम PSUs में अच्छा पार्टिसिपेशन दे सकें। इसी के साथ इंडिविजुअल PSUs का जब भी रिक्रूटमेंट आता है तो आपको उस PSUs के बारे में रिसर्च करनी पड़ेगी कि इस PSU की क्या रिक्वायरमेंट है और किसी भी ब्रांच के कौन-कौन से टॉपिक PSUs के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और उस टॉपिक पर आपको अच्छे से वर्क करना पड़ेगा। जैसे कि एचएल में मैनेजमेंट ट्रेनिंग की जॉब आई तो ऐसा हो सकता है कि प्रोडक्शन और आईएमओआर से कुछ क्वेश्चन आपसे एक्स्ट्रा पूछ लिए जाएं। एचपीसीएल में ऐसा हो सकता है कि पंप, टरबाइन और ये जो हाइड्रोलिक मशीनरी वाला पार्ट है इससे कुछ क्वेश्चन आपसे एक्स्ट्रा पूछ लिए जाएं। तो आप अपनी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी को थोड़ा सा चेंज करो। अगर आप अपने अंदर चेंजेस नहीं लाओगे तो आप बाकी लोगों से थोड़ा सा पीछे हो जाओगे। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और अपना इंडिविजुअल परसेप्शन कमेंट सेक्शन में लिखना बिल्कुल भी मत भूलना। और इसी के साथ अगर आप बहुत ही अच्छे से सिस्टमेटिक वे में प्रिपरेशन करना चाहते हो, प्लस ज्वाइन करिए अनअकैडमी का plus course, one of the best course है। यहाँ पर आप मेरा कोड यूज कर सकते हो Lamiya ten for the ten percent instant discount. और ये सिर्फ कोड नहीं है, it's a support from my end. अगर आप ये कोड यूज करते हो, use this code and message me on the Telegram group at the rate Lamiya Naseem. यहाँ पर आके जब आप मुझे मैसेज करोगे तो मैं आपको प्लस स्टूडेंट के ग्रुप में ऐड कर लूंगी, वहां पर आप मेरे से डेडिकेटेड डाउट सपोर्ट ले सकते हो। Thank you very much. मैं मिलूंगी वापस से किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक पर आपसे बात करते हुए किसी दूसरी वीडियो में। Thank you.